हेलो फ्रेंड मैसल पीम सर डाइरेक्टर आफ युद्धा इंस्टिट्योड और नेट की बात में आपका बहुत-बहुत सागत है तो चलो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले है प्लाटी हेलमेंथिस जो की किंडम एनेमेलिया में चार नमर का फाइलम बताया जाता है तो चार नमर का फाइलम आज हम जो study करेंगे उसका नाम क्या है बताओ एक बार फिर से platyhelminthis बताओ एक बार बरे प्यार से बताने है आपको क्या है उसका नाम platyhelminthis अब देखो platyhelminthis चार नमर का फाइलम है और हर फाइलम को divide करने का हमने एक criteria आपको बताया था जो कि previous year से हम उसको प्रिवेस फाइलम से हम उसको study करते आ रहे हो है habit, habitat उसके बाद body symmetry, body silo, segmentation, उसके बाद body plan, उसके बाद level of organization and germ layer, digestive system, excretory system, reproductive system, neural system and example उस सभी criteria के साथ आज हम इस platyhelminthis को भी क्या करेंगे study करेंगे तो चलो platyhelminthis मतलब क्या होता है helmet का मतलब होता है worm और platy का मतलब होता है dorso ventrally flattened, मतलब those worm they are dorso ventrally flattened, उन सभी worm को हम कहाँ पे classify करते है, platyhelminthis के अंदर, कहाँ पे classify करेंगे बताब एक बार, platyhelminthis के अंदर, चलो, तो platyhelminthis को यहाँ पे study करेंगे, आगले 25 से 30 मिनट के अंदर, पूरा platyhelminthis आपक का आप question विल्कुल solve कर सकती है, after 22-30 मिनट, बात के लिए रिखने, चलो, तो इसका देखेंगे सबसे पहले habit, क्या देखेंगे, बताब एक बार, habit, चलो, कुछ animal का हमने आपको habit बताए था, क्यो ओ, एक बैटिक होते है, कुछ animal का क्या बताए था, ओ, terrestrial होते है, कुछ animal का हमने आपको बताए था, वो aerial होते है, लेकिन यह जो platy elementis है, यह endo parasitic nature के होते है, बताब एक बार का इसे होते है, endo parasitic nature के, endo का मतलब होता है, inside parasitic मतलब होता है, दूसरे living organism पर feed करना, मतलब उनके nutrient के लिए, या फिर उनके shelter के लिए, वो क्या रहते है, depend रहते है, दूसरे animal पर, अब देखो, मतलब एक एसे है, parasitic nature के है, और parasitic nature दो टाइप का होता है, endo parasitic and ecto parasitic, ecto parasitic का मतलब क्या होता है, ओ animal, दूसरे animal के external part पर रहेगा, तो उसे क्या कहते है, ecto parasitic, और अगर animal, किसी दूसरे animal के body के inside रहते है, और वहाँ से उनका nutrient लेंगे, वहाँ से as a shelter uating अचंतर रिउस करेंगे, तो उसे क्या कहते है, endo parasitic, so platy helmetus कैसा है, endo parasitic, animal है, कैसे है, बता एक बार, endo parasitic, so endo parasitic उनका nature हम किसमें लिख सकते हैं, उनके habit में, बात के लिए रिखने उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या था बताओ एक बार क्या होता है बताओ एक बार। ओर्गन लेवल ऑफ बाड़ी और्गनाईशन इसके पहले के जो दो फाइलम थे। तीशू लेवल और पहला पूरिफेरा कैसा था। सेलूली लेवल बाड़ी और्गनाईशन स्था Хbird बार इनके बॉड़ी में क्या फॉर्म होते हैं और गन पोर्गन मतलब एप पहला फायलम है organ level of body organization उसके बाद हमने इसका क्या देखा था बताओ एक बार germ layer क्या देखा था germ layer क्या देखा था बताओ एक बार germ layer अब देखना इनका germ layer क्या होता है germ layer इनके पास कितने germ layer होते हैं यह पहले animal है जिनके body के अंदर endoderm, ectoderm and mesoderm भी form हुआ है मतलब तीनों के तीनों germ layer इनके पास है तो एक कैसे हो गए बताओ एक बार triploblastik इससे पहले जितने भी थे कैसे थे diploblastik यह पहले animal है जो क्या है triploblastik सो इनके पास germ layer तीन है तो they are triploblastik they are triploblastik बताओ एक बार they are they are triploblastik छलो उसके बाद क्या देखा था हमने इसका symmetry क्या देखा था बताओ एक बार symmetry क्या देखना है symmetry बताओ एक बार क्या देखेंगे symmetry अब इनकी जो symmetry है यह कैसी होती है bilateral symmetry यह जो worm है मुझे बता है WORM कैसा होता है यह कुछ एससे inside the body का आकार होगा ऐसा एक वर्म होगा तो मुझे बता इनको हम कैसे कट सकते हैं कट कर सकते हैं एक ही प्लेन होगा ऐसे कट करेंगे तो इक्वल पार्ट में इसके दो इक्वल हाफ हो गए तो मुझे बता बॉडी सिमेट्री क्या हो गया बाइलैटरल सिमेट्री क्या हो गया बता क्या देखाता सीलूम क्या देखाता सीलूम मुझे बतां इनके बॉड़ी के अंदर जो सिलूम है मुझे पताbig इनकी नचल समbell अगर बताना है तो कृतने माली होने चैने मीनिमम पहला बार क्या बारी मैं कि नचल यह पड़ रहे हैं मतलब अब हम बता सकते है यह A silylomate होगे सुडो silomate होगे या U silomate होगे तो A होते है a silomate मतलब पूरी तरह से silylom form होता है क्या नहीं होता इसलिए इसे क्या कहते है बता एक बार a silomate क्या होते है ए a silomate बात के लिए रखने उसके बाद इसका क्या देखेंगे segmentation क्या देखेंगे बताओ एक बार segmentation क्या देखेंगे segmentation तो इनके body के अंदर भी segmentation नहीं होता इनके body के अंदर भी segmentation होता है क्या नहीं होता बताओ पहला क्या habit दे आर्द एक एंडो प्यारा सैटी दूसरी बात body organization क्या है और गन लेवल अप बोड़े और अर्गनाइशन जर्म लेर कितने होते हैं इनके पास तीन तो यह क्या है triploblastic animal है उसके बाद इनकी symmetry क्या है bilateral symmetry है उसके बाद इसका silom क्या होते है और silomate उसके बाद इनके पास segmentation रहता है क्या नहीं रहता तो यह क्या होगे segmentation नहीं है उसके बाद देखेंगे इसका body plan क्या देखेंगे बता एक बार body plan क्या देखेंगे body plan अब देखेंगे body plan ज मतलब एक ही ओपनिंग है तो इसके पास जो body plan होगा वो कैसे होगा blind sack body plan कैसे होता है बता एक बार blind sack body plan कैसे होगा blind sack body plan तो यह होगा इसका normal criteria जिसके थो हम platy helmetus को क्या कर रहे है वहाँ पर divide कर रहे है उसके बाद दूसरा criteria क्या है इसके अंदर ही दूसरा criteria क्या digestive system या फिर reproductive system excretory system so I can raise this okay इसके बाद हम पढ़ेंगे digestive system ओला चलो बड़ा उसके बाद पढ़ता है इसका digestive system excretory system neural system and reproductive system so first I will start with digestive system मुझे बताओ यह कैसे है अनिमन अभी मैंने आपको बताया कि यह कैसे होता है endoparasitic कैसे होते है endoparasitic मतलब कुछ platy helmetus मेरे body के अंदर intestine में है अगर intestine में होगा तो ओ मेरे body से already क्या सक कर रहा है वहाँ पे nutrient सक कर रहा है so nutrient सक किया direct nutrient सक करेगा तो उसको फिर आगे कुछ digestion करने के जरूरत है क्या नहीं मतलब इनके body के अंदर digestive system develop होनी के जरूरत है क्या नहीं है क्योंकि direct digest किया हूआ फूर ही क्या कर रहे हो आपसॉप कर रहे है इसलिए इनके body में digestive system developed है रहता है क्या नहीं रहता so digestive system क्या रहता है इनके body के अंदर absent रहता है उसके बाद excreatory system उसके बात क्या है, excretery system, excretery system, अब मुझे बताओ, इनके body के अंदर organ तो form होए है, मतलब अब system form हो सकता है, तो इनके body के अंदर जो भी system form होआ है, excretery system होगा, system तो इतनी अच्छी तरह से नहीं developed होआ होगा, लेकिन वहाँ पे कुछ structure होता है, तो इनके body के अंदर excreation and osmo regulation के Osmo regulation regulated by flame cell, क्या बता एक बार, flame cell, क्या flame cell, अब यह जो flame cell होते हैं, इससे क्या होता है, इनका Osmo regulation हो जाता है, इनके body के अंदर जो flame cell हो गए, उससे क्या होता है, इसका Osmo regulation, okay, flame cell, अब यह जो flame cell है, इससे flame cell नाम क्यों दिया गया है, इधर धान दो, जो इनके body के अंदर जो cell है उसको जो उसका जो structure है वो ऐसा होता है यह ऐसा होगा और यह जो मुझे बता यह जो आकार है यह किसके जैसा है flame जैसा यह किसके जैसा है बता एक बार flame जैसा समझो आपके पास कोई candle है उसको हमने burn किया तो उसके उपर जो flame दिखाए देता है वो ऐसे ही होता है तो ए जो उनके अंदर जो excretory structure है excretion करने वाले जो sale है उसका आकार कुछ ऐसे होगा flame के जैसे इसलिए उसको नाम क्या दिया गया है बता एक बार flame sale क्या नाम दिया है बता एक बार flame sale so excretion and osmo regulation के लिए जो structure responsible है वो क्या है flame sale तो ए इसका एक node point बनेगा या फिर feature point बनेगा मतलब flame sale बाकि दूसरे कोई ठाइल में आपको देखने को मिलते है क्या नहीं देखने को मिलेंगे उसके बाद हम देखेंगे इसका neural system क्या देखेंगे बता एक बार neural system neural system बता system तो उतना जादा डेवल भॉल एक मतलब उनके बाड़ी के अंदर यहाँ पे निउरल system कुछ ना कुछ तो डेवल धेवल हुआ होगा सो इनके बाड़ी के अंदर जो neural system है वो केसे होता है primitive type का neural system होता है कैसे होता है बता हो एक बार primitive type का मतलब उनके body के अंदर यहाँ पे सबसे पहले syphelization दिखाई देता है क्या होता है syphelization मैं आपको इसके feature point में दिखाई दूँगा syphelization मतलब क्या body से brain अलग तरह से identify होना मुझे बता पोरिफेरा या फिर हमने टीनोफोरा देखा था टीनोफोरा में आप बता सकते हो क्या यह इसका body part है यह इसका head है ऐसे बता सकते थे क्या नहीं head मतलब क्या syphelum तो इसके बारे में identification की idea नहीं आती थी लेकिन platy elementis में सबसे पहले यह brain का part थोड़ा अलग दिखाई देता है और body का part अलग दिखाई देता है मतलब हम उसका head अच्छी तरह से identify कर सकते है मतलब उसका syphelum identify कर सकते है तो उसी को क्या कहते है syphelization तो first time यह जो platy elementis है इनके body के अंदर क्या दिखाई दिया था syphelization का concept हम पहली बार observe कर सकते है तो syphelization होगा तो इनके body के अंदर क्या होते two to three ganglia मतलब उसके syphelum में head region में क्या होगे two to three ganglia होते है और primitive nerve system होता है कैसा nerve system होता है बता एक बार primitive type of nerve system बता एक बार कैसा primitive type इनका जो neural system होगा और कैसा होगा बता एक बार primitive type उसके बाद देखेंगे इनका reproduction क्या देखेंगे बता एक बार reproduction आर यो getting or not reproduction चलो सबका favorite portion सबका favorite topic reproduction तो ये reproduce कैसे करेंगे देखना ये जो platy helementis है platy helementis के एक ही body में दोनो sex organ होते है मतलब male and female sex organ present within a same body एक ही body में है मतलब एक क्या है bisexual बात कले रिखने एक ही body में दोनो sex organ मतलब क्या होता है double धमागा होता है इनके body के अंदर मतलब male sex organ as well as female sex organ दोनों भी क्या होगे एक ही body में मतलब एक कैसे होते है bisexual कैसे होते है बता एक बार bisexual सो reproduction में हम क्या बदा सकते हैं bisexual पहला point they are bisexual they are bisexual बात क्लियर रिखने they are bisexual bisexual मतलब दोनों भी sex organ एक ही body में enclosed होना उसे क्या कहते है bisexual condition bisexual मतलब monoseous या dioceous monoseous bisexual मतलब क्या monoseous सो bracket में आप यहीं पर लिख भी सकते हो bisexual मतलब क्या monoseous monoseous बात क्लियर करी bisexual मतलब क्या होते है monoseous सो दोनों भी sex organ एक ही body में present है इसलिए हमने इसको क्या कह दिया they are bisexual अब देखना उनका क्या देखेंगे fertilization मतलब reproduction कैसा है उनका sexual type कैसा है बता एक बार sexual type सो उनका देखेंगे fertilization दूसरा point क्या fertilization अब देखना fertilization यह reproductive system में मतलब sexual reproduction में कौन सा step होता है second step अगर reproduction sexual हो तो पहला step क्या होगा gamut formation मतलब पहले तो gamut farm होगे फिर gamut क्या होगे fuse होगे तो gamut fuse होने के process को ही क्या कहते है बता fertilization हमने आपको बताया था दो type का होता है external fertilization या फिर internal fertilization अब मुझे बताओ यहाँ पे दोनों भी sex organ कैसे है body के inside है तो मुझे बताओ gamut को बाहर जाने की जरूरत है क्या नहीं fuse होने के लिए बाहर जाने की जरूरत है क्या नहीं तो fertilization body के अंदर ही हो सकता है इसलिए इनके पास fertilization क्या होगा इनका fertilization कैसे होगा internal कैसा होता है बता एक बार internal कैसा होता है बता एक बार internal fertilization होता है उसके बाद उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे इनका development क्या पढ़ेंगे बता एक बार development मुझे बताओ development भी कितने टाइप का होता है दो टाइप का होता है development भी कितने type का होता है दो type का direct development and indirect development अगर उनके life cycle में larval stage नहीं आता है तूसे क्या कहेंगे हम direct development और अगर larval stage आता है तूसे क्या कहेंगे indirect development तो इनके body के अंदर ही इनके life cycle के अंदर ही क्या आता है larval stage तो इनका development कैसे बताएंगे हम indirect development तो बताओ, development कैसा होता है, indirect development, कैसा होता है, indirect development, बात के लिए रिखने, indirect development, so एह हो गया इनका digestive system, excretory system, reproductive system and neural system, so this is the information about the system, बात के लिए रिखने, उसके बाद अब हम इसके क्या देखेंगे, feature point, क्या देखेंगे, बताओ एक बार बड़ा, feature point देखेंगे, और याद रखना, हम हमेशा हर फाइलम में examiner की कोशिश क्या रहती है, feature point से ही उसके question बनाना, तो इसके अंदर जो feature point है, ये बहुत ही important feature point है, excretory system वाला, flame cell वाला, क्योंकि examiner का platy helmet से अगर कोई question बनाने का मूर किया, तो ओ, इसके उपर बहुत ज़्यादा focus करता है, flame cell के, क्योंकि platy helmet से करके रखना है, कि excretory system में क्या होता है, excretion and osmo regulation regulated by the flame cell, in case of platy helmet, are you getting or not, yes or no, so I will start feature point, okay, तो चलो, मैं आप feature point बताना, start करता हूँ, चलो बड़ा, last में देखेंगे हम इसके note point, जो कि हम इसके feature point भी बता सकते हैं, अब देखो, इसके feature point में हम पहला point क्या बता सकते हैं, कि इनके body के अंदर का excretion and osmo regulation जो होता है, वो किसे होता है, flame cell से, तो पहला point हम लिख सकते हैं, यहाँ पे flame cell के बारे में, so excretion and osmo regulation, osmo regulation, occurred by, occurred by, बताव एक बार क्या flame cell, क्या बताव एक बार, flame cell, और flame cell का और एक नाम दिया गया है, proto nephredia, बताव एक बार क्या, proto nephredia, क्या बताव एक बार, proto nephredia, उसके बाद इसका दूसरा feature point है, देखो एक क्या है, endoparasitic, क्या है बताव एक बार, endoparasitic, endoparasitic है, तो एक क्या करेंगे, nutrient, सक करेंगे, क्या करेंगे, बताव एक बार, सक करेंगे, तो इनके body के अंदर, सकर भी होता है, और hook भी होता है, क्या होता है, बताव एक बार, इनके body के अंदर, सकर होते है, अब मैं आप जब यहाँ पे sticker के उपर जब मैं आपको liver flug का diagram बताऊंगा तो आप देख सकते हो hook जो होता है वो anterior part में होगा और सकर जो होता है उनके body के अंदर ventral सकर होता है मतलब यह समझो liver flug है मतलब क्या होगा hook मतलब किसी से अगर उसको nutrient nutrient apps आप करना है तो किसका यूज़ करेगा hook का अब अगर platy elementis को समझो अब nutrient मैं ऐसे उपर से सक नहीं कर सकता इधर nutrient है body के अंदर इधर nutrient है उसके host के अंदर तुम ओ क्या करना चाहेगा अब इधर से तो ओ ऐसा सक नहीं कर सकता तो क्या करेगा ventral side का जो सकर है उससे क्या करेगा वो उस nutrient को सक करेगा तो इनके body के अंदर क्या होते है बता एक बार इनके body के पास hook भी होता है and सकर भी होता है किसके लिए for the absorption of nutrient so they have they have hooks and suckers hooks and suckers for absorption of for absorption of nutrient for absorption of nutrients for the absorption of nutrients समझो उसे उसके host body से nutrient एपसर्प करना है तो उनके पास दो स्ट्रक्चर होते कुनसा कुनसा बता एक बार hook and दूसरा कुनसा होता है सकर so hook and suckers दोनों present होना यह बस किसी का characteristics feature है तो उपलाटी हेलमेंटिस का characteristics feature है तो last में चलो अब हम इसके क्या देखेंगे examples ओके चलो last में हम अब इसके example study करेंगे तो last में example मैं आपको जो है मैं यहाँ पे sticker पे बता दूँगा जो कि हर फाइलम में मैंने आपको sticker में यहाँ पे बताने के कोशिश की है क्यूंकि sticker में बताने के बाद visual as well as audio आपका दोनों तरह से benefit होगा मतलब visual देखेंगे तो आप पता कर सकते हो कि हाँ इसे यहाँ पे hook कहते है इसे यहाँ पे सकर कहते है चलो तो फिर से एक बार मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसके example इसके example में पहला जो example है जो मैं आपके सामने ला रहा हूँ ज़रा गौर से देखो ध्यान से देखो बस यह आपके लिए है तो पहला जो example है देखो यह example लाया और आपके सामने आएगा यह होता है टेनिया यह जो example आपको दिखाई देया है इसका नाम क्या है Tanya, Tanya का दूसरा एक नाम है Tapworm, क्या नाम हमें बताओ एक बार Tapworm, सो Tanya का दूसरा एक नाम है Tapworm बताओ इसे tap worm क्यों कहा जाता है देखो इसका आकार जो है इसका जो बोडी का safe है यह हमें tape की जैसा दिखाई दे रहा है इसलिए इसका नाम क्या है टेनिया या फिर क्या है tap worm चलो tap worm को थोड़ा हटाते है अब ए देखो दूसरा जो example आ रहा है आपके पास यह आ रहा है फैसियोला यह जो example है यह क्या है फैसियोला फैसियोला का दूसरा और एक नाम है लिवर फ्लक क्या है बताओ एक बार लिवर फ्लक अरे वेटिंग और नॉट, एस वर नो, क्या है, उसका बताओ एक बार नाम, लीवर फ्लक, यलका भी उच्छार करो, अरे विवर फ्लक, बड़े नॉट यने बनना, तो मुझे बताओ, यह है लीवर फ्लक, अब लीवर फ्लक का देखो, एंटेरियर पार्ट है, वो क्या है, सकर है तो एक हुक एंड सकर से क्या करेगा न्यूट्रेन को अपसॉप करेगा चलो अब लिवर फ्लक की बाद छोड़ी छोड़ते हैं उसके बाद हम लाएंगे आपके सामने दूसरा एक्जामपल अब देखो ए जो एक्जामपल आ रहा है यह क्या है बलड फ्लक यह क्या है इसके एक्जामपल और एक एक्जामपल है चलो अब इसको थोड़ा सा हटा देंगे स्वरी अब इसका जो दूसरा एक्जामपल आ रहा है यह जो एक्जामपल है यह होता है प्लैनारिया क्या होता है बतो एक बार प्लैनारिया सो प्लैनारिया भी किसका एक्जामपल है प् आपको बता था planaria, planaria का अगर कोई, वहाँ पे body का portion अगर cut हो गया, तो बाकी बचे portion को वह क्या कर सकता है, develop कर सकता है, उसे क्या कहते है, regeneration, तो planaria के अंदर आपको एक property दिखाए दे सकती है, उसका क्या नाम है, regeneration, प्लैटी हेलमेंटिस में एक example है प्लैणारिया उनके अंदर आपको क्या दिखाई देगा री जन्रेशन ए भी point आपको यहाँ पे समझना है तो इसी के साथ साथ चलो प्लैणारिया को हटा दे तो चुल बड़ा इसे के साथ-साथ अपना फ्लैटी हेलमेंटिस की बात खतम हो जाती है बस 30 मिनट के अंदर आपका फ्लैटी हेलमेंटिस कवर होने की कोशिश हुई है तो फ्लैटी हेलमेंटिस से अब कोई भी जो फ्लैटी हेलमेंटिस के ऊपर बिल्कुल ऐसे है तो आपको हर वीडियो देखना है और लाइक करना है शियर करना है कमेंट करना है और हमारा चाइनल देखते रहना है जिसका नाम है नीट की बात थैंक यू